गैस अभी तक हम लोगों ने काफी चीज़े देखी इस कोर्स के अंदर मैं आज के इस वीडियो में colors पर बात करना चाहूँगा और मैं आपर एक नई file बनाऊँगा जिसका नाम रखने वाला हूँ tute18.html तो यहां पर मैं रख देता हूँ नाम इसका tute18.html और यहां पर मैं boilerplate लगा दूँगा अपनी html की तो मैंने यहां पर boilerplate लगा दी और मैं यहां पर tap tap दबा के title में आके लिख दूँगा colors in css ठीक है यहां पर मैं करने के आवाला हूँ मैं सबसे पहले एक काल की बुल की markup बना लेता हूँ मैं markup बना लेता हूँ च्टू लगाता हूँ यहां पर लिख देता हूँ this is my first box उसके बाद मैं यहां पर paragraph लिख देता हूँ इसमें id डालूँगा मैंने इसका नाम रख दिया id is equal to first para इसको मैंने एक id दे दी और मैं आप style tag लगा रहा हूँ style tag लगा कर मैं क्या करूंगा hash लगा फर्स पैरा लिखूंगा और इसके अंदर color को अगर मैं red कर दूँगा कुछ इस तरह से तो आप लोग देखों यहां प लोग को नहीं मालूं तो यामर मैं लिखूंगा कि color by name क्योंकि यह मैंने नाम directly ले लिया color का बहुत सारे नाम होते है colors के ऐसा नहीं है अगर मैं B लिख दूँ आपर देखो कितने सारे नाम आ गए यह ब्लैंच करके पता नहीं क्या क्या आ रहा है blue violet किया save किया देखो यहा background color के लिए colors लागू होते हैं जहां-जहां color की बात आती है border का color हो आगे हम देखेंगे color जहां भी use कर रहे है यह बात लागू होने वाली है जो मैं colors के बारे में आपको यहां पर बता रहा हूँ चले तो first para हो गया अब एक काम करते हैं यहांपर मैं क्या कर रहा हूँ दो औ box second box और यहांपर मैं करने के आवाला हूँ second para के लिए मैं कहूंगा color को कर दो एक नया तरीका आप लोगो दिखाता हूं RGB की मदद से color लेना तो यहांपर RGB जब आप लिखते हैं तो एक function की तरह आप लिखते हैं इसमें red value red green और blue ठीक है मैंने भी 000 डाल दी यह value 0 से 255 तक हो सकती है अब देखो 000 लिखा तो यहांपर यह black box आ गया तो यह VS code का बताने का तरीका है आपको की यह RGB की value 000 होने से ऐसा दिखने वाला है आपका अगर मैं इसको 255 कर दूँ यहांपर 255 तो यह green हो चाहिए क्योंकि मैंने green की value 255 दे दी है बाकी red और blue 0 कर दिये red green और blue अब अगर मैंने red की green की blue की तीनों की कुछ value रग दी तो यह color बनता है ठीक है और मैं यहांपर इस तरह से जो color मुझे चाहिए मैं इस तरह से select अर सकता हूँ यहांपर इसने मुझे बड़ा beautiful सा picker दे दिया और यह देखो यहांपर कोई भी color में यहांपर बना सकता हूँ जो अच्छा लगे वो मैं ले सकता हूँ और यह बहुत ही convenient होता है तो मैं save करके semi color लगा दूँगा और यहांपर देखो यह orangish type का color यहांपर बन गया है एक और तरह के colors जो कि आप लोग देखने वाले है है hex colors और hex colors अगर आप नहीं भी सीखें तब भी चलेगा लेकिन आपको सीखना जरूरी इसलिए है क्योंकि अगर किसी और ने यूज किया website में hex colors तो आपको पता होना चाहिए कि वो क्या उसकी website में चल क्या रहा है यहांपर मैंने third पैरा लिखा और मैं यहांपर लिख दू है अब यहांपर मैं आप लोगों को बताता हूं कि काम कैसे करता है अगर आप hex colors hex color picker को search करें google पे तो आपको कोई ने कोई website मिल जाएगी colorhacks.com तो मुझे याद भी थी मैं इसको use करता था पहले और academy खुलने ये बंद कर देते हैं जो भी खुले हर website ठीक है किसी से भी अब अब दे लिए लोग तरह के kitty मुझे दे रहा है क्या ये रहा है कि ये देखो ये वाला जो color बना सकते हो RGB ये लेकर और उससे के साथ-साथ ये वाला באी बना सकते हो ऐसे और बियत जज़ो देख लो, ठीक है, हर तरह का यह मुझे दे रहा है, RGB देखना चाहता हूँ, मैं RGB देख सकता हूँ, HEX में इसकी value यह है, इसको मैं copy कर सकता हूँ, और यहाँ पर यह export palette कर रहा है, यहाँ पर सब कुछ मुझे बता रहा है, अलग लग तरह की चीज़े दे रहा है, लेकिन HEX color की ज़्यादे जरूरत आपको पड़ेगी नहीं, तो यह HEX color भी RGB ही है, एक तरह से अगर देखा जाए तो, तो अब जरह इस बारे में बात कर लेते हैं कि HEX color काम कैसे करता है, जब आप यह लिखते हैं HEX में, तो यह R है आपका जो 60 है वो R है, DC है वो G है, यानि कि Green और A4 है वो Blue है, ठीक है, 60, 96 पर Map कर रहा है, DC, HEX ADC में 220 पर Map कर रहा है, और जो A4 है वो 164 में Map कर रहा है, तो मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा, एक 1-2-1 Mapping है, RGB और HEX colors में, और आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो, जैसे मैंने आप 88 कर दिया अगर उसको Save किया तो एक नया Color बन गया, ठीक है, तो कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो आप इन दोरों में से, अभी मैंने आपको यापर सिर्फ color property के बारे में बताया, आने वाले time में मैं आप आप लोगों को बताऊंगा background color के बारे में भी, तो अगर मैं आपर background color दे दूँ, तो उसमें भी विल्कुल यही color चलते हैं, नाम से ही, तब शयद यह visible होगा, हाँ भी visible है, तो जहाँ जहाँ पर कोई भी color से related property यूज़ हो रही है, वहाँ वहाँ पर आप इन टीनों में से कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, तो आई होप कि आप लोगों समझ में चीज़ आ गई होगी, जो भी source code है वो सब आप लोगों को में description में दे दूँगा, और आने वाले time में और चीज़ों के बारे बात करेंगे, और भी properties होती हैं जो color यूज़ करती हैं, जैसे की border है, border में हम color specify कर सकते हैं, और वहाँ पर हम बिल्कुल इसी तरह colors का इस्तेमाल करेंगे, बस यह तीन तरह के colors थे जो कि मैं आपको बताना चाहता था, यहाँ पर मैं just for reference, यहाँ पर मैं hash लगा कर रख देता हूँ एक color, ताकि आप लोगों को पता चले, उप्स मैं आपर कुछ भी लिख देता हूँ यार, ठेक है, देखो red color बन गया है यहाँ पर, और मैं आपर लिख देता हूँ color by hex value, color by hex value, और यहाँ पर क्या होगा color by RGB value, तो यह CSS मैं comments लिख रहा हूँ basically मैं, ठेक है, color by RGB value, तो तीन देखे हमने प्रकार color के, एक तो प्रकार था हमारा color by name, दूसरा प्रकार था color by RGB value, तीसरा प्रकार था color by hex value, इनको आगे भी देखेंगे और use करते रहेंगे, जैसे हमने जिन्दगी में website बनाएंगे, I hope यह video आपको पसंद आया होगा, अगर आप लोगों को यह video पसंद आ रहा है तो kindly इसको like जरू करें, और इस web development की playlist को access कर लें, bookmark करके अपने पास save कर लें, एक अधे ताह है तो चाहिए, और रहीं आपको तो यह विल्स आई हैंगे, और इसे एंगे, जो आद हैंगे, झाल